इस वीडियो में हम लोग Tailwind की सहायता से Margin, Borders और Padding को देखेंगे। देखेंगे कि वो कौन-कौन सी क्लासेस हैं जिनकी सहायता से Margin, Padding और Borders को कंट्रोल किया जा सकता है Tailwind CSS के अंदर। ये सारी की सारी चीज़ें करना एकदम आसान है, दिखाता हूँ आप लोगों को। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और स्टार्ट करते हैं अपने इस Margin, Padding और बॉर्डर के लेसन को। मैं जानता हूँ कि आप में से कई लोग मुझे इस चीज़ के लिए हेट करेंगे, लेकिन मैं यहाँ पर बनाऊंगा एक नया फोल्डर और उसमें दोबारा Tailwind आप लोगों को सेटअप करके दिखाऊंगा। मुझे पता है बहुत सारे लोग कहेंगे कि यार हमें पिछले वीडियो में पता है कि किस तरह से Tailwind को सेटअप करना है और बार-बार क्यों बता रहे हो यार एक ही बात, लेकिन मेरे हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि बार-बार करने से इस चीज़ को आप लोगों के दिमाग में बैठेगी और आप लोगों को काफ़ी अच्छी तरह से ये चीज़ आएगी और आप लोगों को दिखेगा बार-बार जब मैं सेटअप करूँगा तो। तो विद that said मैं यहाँ पर जल्दी से Tailwind CSS की वेबसाइट को खोलूँगा, गेट स्टार्टेड पर क्लिक करूँगा, यूजिंग पोस्ट CSS पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर इस बार मैं N P M init minus Y पर वाई करके कमांड चलाऊंगा और इसके बाद यहाँ पर एक वीट और ऐड करके मैं ये एन पी एम इंस्टॉल इसको रन कर दूंगा। जितनी देर में ये इंस्टॉल हो रहा है उतनी देर में मैं क्या करूँगा, इसको इंस्टॉल होने दूंगा क्योंकि ये पैकेज डॉट जेसन को चेंज करेगा। मैं इस स्क्रिप्ट को चेंज कर दूंगा, स्टार्ट बना दूंगा इस स्क्रिप्ट को और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, वीट लिख दूंगा। ठीक है, देख रहे हो कितनी जल्दी मैंने किया ये काम, और इतनी जल्दी इसलिए किया क्योंकि repetition is the mother of learning. ठीक है, आप लोग भी अगर बार बार करोगे तो जब आप अपने आप को छठी सातवीं बार ये करता हुआ देखोगे तो आप लोग को पता चलेगा कितनी तेज़ आप लोग कर रहे हो। अब मैं क्या करूँगा, Tailwind की कॉन्फिग में यहाँ पर स्टार लगा दूंगा और स्टार लगाने के बाद मैं एक index dot H T M L file बनाऊंगा और उससे भी पहले यहाँ स्क्रीन कास्ट मोड को ऑन कर लेते हैं। और यहाँ पर मैं कई बार भूल जाता हूँ स्क्रीन कास्ट मोड को ऑन करना, क्योंकि पता नहीं क्यों कोई मुझे ऐसी सेटिंग नहीं मिली है जिससे कि हमेशा हमेशा के लिए स्क्रीन कास्ट मोड ऑन रहे मेरे वी एस कोड में। तो यहाँ पर मैं जल्दी से index dot H T M L बनाऊँगा और यहाँ पर एक बॉयलर प्लेट कोड देने के बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पर एक डिव डॉट लेटस से एम एक्स टू बनाऊँगा और यहाँ पर लिखूँगा this is M X two. लेकिन सिर्फ इतना ही नहीं करना है यार, Tailwind भी तो इंक्लूड करनी है। तो लिंक सी एस एस और style dot C S S file के अंदर हम लोग क्या करेंगे, सी एस एस फाइल के अंदर हम लोग ये चीज़ कॉपी करके पेस्ट करेंगे। अब आप लोग मुझे ये बताओ कि कितना टाइम लगा हमको ये पूरा सेटअप करने में। कुछ भी नहीं लगा। आप देख लो कितने सेकंड हुए वीडियो में, कितने मिनट हुए, शायद एक दो मिनट हुआ होगा। और यहाँ पर मतलब जब से मैंने स्टार्ट किया ये करना ऑब्वियसली, तो यहाँ पर मैं जल्दी क्या करूँगा, N P M run start करूँगा। मैं यहाँ पर N P M run start करूँगा और N P M run start करने के बाद आप लोग देखो यहाँ पर Tailwind CSS include हो चुकी है, एम एक्स टू भी इसमें लग चुकी है। और अगर मैं यहाँ पर थोड़ी बड़ी लगाता हूँ, ठीक है, इस बार मैं एम एक्स नाइन्टी सिक्स लगाऊंगा। मुझे पता है बहुत बड़ी क्लास है लेकिन लग गई है, जैसे कि आप लोग देख सकते हो एम एक्स टू, ठीक है, एम एक्स टू नहीं एम एक्स नाइन्टी सिक्स है ये, तो मैं इसको चेंज कर देता हूँ। खैर एनीवेज, हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, इस बार margin के बारे में देखेंगे। और मैंने margin वाली क्लास लगा भी दी है। यार Tailwind इतनी आसान है, मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ कि सारी की सारी क्लासेस यहाँ पर दी हुई हैं और आप लोगों को सिंपली कॉपी पेस्ट करना है। और तब तक आप लोगों को ये चीज़ करते रहना है जब तक आप कुछ साइट्स ना बना लो। और एक बार आपने उतनी साइट्स बना ली, उसके बाद आप लोग को लगेगा कि यार ये सारी की सारी क्लासेस तो मैं खुद Tailwind की डॉक्यूमेंटेशन से देख सकता हूँ। हाँ, कुछ सेटअप है जो कि आप लोगों को मैं बताऊंगा, इसलिए मैं ज़्यादा से ज़्यादा टाइम स्पेंड करूँगा साइट्स बिल्ड करने में आने वाले प्रोजेक्ट्स में, और आप लोगों को ये दिखाने में टाइम वेस्ट नहीं करूँगा कि कहाँ पर कौन सी क्लास मिलती है, ठीक है। तो अभी जल्दी से हम लोग margin की क्लासेस को यहाँ पर ढूंढते हैं क्विक सर्च के थ्रू। तो मैं यहाँ पर margin लिखूँगा, margin, और यहाँ पर मैं कुछ इस तरह से margin के पेज पे आ जाऊंगा। एक बात और बताना चाहता हूँ आप लोगों को, मान लो मैं देखना चाहता हूँ कि आ, क्या मेरे पास एम एक्स से रिलेटेड कुछ है, तो ये आ गया margin की क्लासेस का पेज। एम जीरो से आप लोग margin जीरो पिक्सल लगा सकते हो। M X zero X axis में आपकी margin को जीरो कर देगा, M Y zero Y axis में आपकी margin को जीरो कर देगी क्लास, और M T zero margin top होता है, M R margin right, M B bottom, और एम एल मतलब margin लेफ्ट, ठीक है। ये तो बहुत ही सिंपल है यार, ठीक है। अब कौन कौन सी वैल्यूज़ अलाउड है वो देख लो आप। अगर आपको बहुत बड़ी चाहिए तो आप क्या करो कि कुछ इस तरह से एम नाइन्टी सिक्स जैसे मैंने अभी थोड़ी देर पहले लगाई थी वैसे लगा सकते हो। अब नेगेटिव margin कैसे देते हैं ये भी आपको बताता हूँ। नेगेटिव margin कुछ इस तरह से दे सकते हो। अगर मैं यहाँ पर minus M X M X eight, ठीक है, एम एक्स एट लगाना चाहता हूँ, मान लो मैं सेव करूँगा और ये मुझे दिखा रहा है कि भाई कौन सी क्लास लगी, आ, कौन सी प्रॉपर्टी लगी CSS की। margin लेफ्ट लगी माइनस टू, margin राइट लगी माइनस टू रैम, ठीक है। और यहाँ पर अगर मैं आऊँगा तो ये देखो ये मेरा जो कंटेंट है वो थोड़ा सा घुस चुका है स्क्रीन के अंदर, और obviously this is not a good experience, but just मैं आपको बताना चाहता था नेगेटिव margins आप लगा सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर देखो यूजिंग नेगेटिव वैल्यूज़ दिया हुआ है। और इसके बाद हम लोग क्या करेंगे, एक क्लास का यूज़ करेंगे जो है स्पेस बिटवीन। मेरे हिसाब से इस क्लास के बारे में समझना आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि ये क्या करती है कि सारे के सारे चाइल्ड एलिमेंट्स में आप लोगों को क्लास लगा कर दे देती है। अभी जो स्पेस बिटवीन क्लास है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए भी है क्योंकि ये क्या करती है कि चाइल्ड एलिमेंट में स्पेस लगाकर आप लोगों को दे देती है, और ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है जब आप लोग नैव बार के अंदर स्पेसिंग देना चाहते हैं। मैं करके दिखाता हूँ आप लोगों को मैं क्या कहने की कोशिश कर रहा हूँ। मान लो मेरे पास एक नैव बार है, नैव बार के अंदर यू एल और एल आई और यहाँ पर कुछ इस तरह से होम अबाउट इस तरह से अगर आप लोग लिख रहे हो, और इसके बाद लेटर से आप लोग लिख रहे हो सर्विसेज, यहाँ पर सर्विसेज लिख रहे हो, कॉन्टैक्ट लिख रहे हो, ठीक है। तो बस यहाँ पर सर्विसेज और कॉन्टैक्ट्स लिखूंगा, कॉन्टैक्ट कॉन्टैक्ट जल्दी से कॉन्टैक्ट, ठीक है, लिख दिया। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, जो मेरा यूएल है ऊपर उसके अंदर मैं क्या करूँगा, एक क्लास डालूंगा। अभी देखते हैं कैसा दिख रहा है, ठीक है, अभी देखते हैं कैसा दिख रहा है, ये कुछ इस तरह से दिख रहा है, ठीक है, which is not looking very good to be honest. But मैं करूँगा क्या कि यहाँ पर class is equal to flex डालूंगा। फ्लेक्स डालने से ये हॉरिजॉन्टल हो जाएगा, लेकिन इसके बीच की स्पेसेस जो हैं वो ज़ीरो हो चुकी हैं। अब मैं चाहता हूँ ऑब्वियसली कि थोड़ी दूरी बना के रखें एक दूसरे से, क्योंकि ऐसे अच्छे नहीं लग रहे हैं, बट मुझे ऐसा करने के लिए इंडिविजुअली सारी एलिमेंट्स में M X two, M X two, M X two डालना पड़ेगा, जो कि काम तो कर देगा लेकिन थोड़ा सा पेन होगा, ठीक है।
इस पेन से मुक्त करने के लिए अपने आप को आप क्या करें, एक स्पेस बिटवीन क्लास को यूज़ करें। तो यहाँ पर क्या करेंगे हम लोग, space between, space, space between नहीं, सॉरी स्पेस एक्स। और देखो क्लास अगर आप भूल भी जाते हो ना नाम को तो कोई टेंशन नहीं है। अब देखो यहाँ पर सब कुछ सजेशन में आ जाता है नीचे, स्पेस एक्स थ्री कर दिया आपने और यहाँ पर देखो ऑटोमेटिकली इनके बीच में स्पेस आ गई हॉरिजॉन्टली, ठीक है। और क्या हम स्पेस वाई भी कर सकते हैं, स्पेस वाई भी कर सकते हैं, हाँ स्पेस वाई भी कर सकते हैं। अगर मैं स्पेस वाई फोर कर दूँ तो ये देखो वाई में भी स्पेस आ गई यहाँ पर। और यहाँ पर क्या है कि स्पेस वाई जब हम कर रहे हैं तो फर्स्ट एलिमेंट के बीच में स्पेस नहीं आई है, क्योंकि अगर आप लोग यहाँ पर देखें तो ये बात बताई गई है कि भाई पहले आइटम में नहीं लगाई जाएगी, बाकी सारे आइटम्स में लगाई जाएगी। तो आप लोग देखो यहाँ पर अगर हम हॉरिजॉन्टल स्पेसिंग की भी बात करें तो ये पहले एलिमेंट से पहले कोई स्पेसिंग नहीं है, आगे लगाई जा रही है। तो अगर आप लोग को इसको ठीक करना है, अगर आप चाहते हो वाई से भी स्पेसिंग लगे इसमें, तो एक काम तो किया जो जा सकता है वो ये है कि एक खाली एल आई छोड़ दो यहाँ पर इस तरह से, ठीक है। अगर ऐसे छोड़ दोगे तो भी आपका काम हो जाएगा, वरना आप लोग जो है सिंपली मार्जिन का भी यूज़ कर सकते हो और फ्लेक्स बॉक्स के अंदर भी हमारे पास बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ होती हैं उसका भी यूज़ कर सकते हो। बट कुछ इस तरह से आप लोग, अ, मार्जिन लगा सकते हो। ये चीज़ आप लोगों को टेलविंड के अंदर मिलती है और ये बहुत यूज़ होती है, बिलीव मी, जब नैव बार्स बना रहे हैं, नेविगेशन मेन्यूज़ बना रहे हैं, बहुत ज़्यादा यूज़ होती है, ठीक है। तो आई होप कि आप लोगों को समझ में आया ये कि किस तरह से ये चीज़ हम लोगों ने करी। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, मार्जिन सर्च करूँगा, यहाँ पर देखूँगा कि क्या मार्जिन से रिलेटेड और भी क्लासेस हैं जो कि हमें देखनी है। ये था मार्जिन और Padding के बारे में। आप देखेंगे कि किस तरह से Borders को हम लोग ऐड कर सकते हैं और स्टाइल कर सकते हैं। तो अगर मैं यहाँ पर Borders में आ जाऊँ तो यहाँ पर देखो Borders से रिलेटेड बहुत सारी क्लासेस दी गई हैं। आप लोग Border Radius को कंट्रोल कर सकते हो राउंडेड क्लासेस को इस्तेमाल करके। मैं जल्दी से यहाँ पर आप लोगों को एक चीज़ दिखाता हूँ। मैं यहाँ पर डिव बनाऊँगा और यहाँ पर मैं लिखूँगा डिव डॉट एच टू और उसके बाद डॉट डब्लू फोर और इसके बाद यहाँ पर बी जी रेड, ये सारी क्लासेस के साथ एक डिव बनाऊंगा और I am a div इसके अंदर मैं लिख दूंगा। तो मेरी जो फाइनल क्लास आएगी वो कुछ इस तरह से आ रही है। क्या यहाँ पर बी जी रेड क्यों नहीं आया? तो मुझे यहाँ पर बी जी रेड का वेरिएंट चुनना पड़ेगा। बी जी रेड 700 मैंने चुन लिया और यहाँ पर देखो ये बी जी रेड 700 आ गया। अब इसकी हाइट मैंने यहाँ पर, अ, फिक्स कर दी है। मैं इसकी हाइट को जो है कुछ ऐसे कर देता हूँ। और डब्लू फोर क्या कर रही है, वन रैम की हाइट दे रही है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि थोड़ी सी बड़ी हाइट मैं इस्तेमाल करूँगा, सॉरी विड्थ इस्तेमाल करूँगा। तो मैं अभी क्योंकि मुझे सजेशन नहीं मिली है, मैं कंट्रोल स्पेस दबाऊंगा। कभी-कभी सजेशन नहीं मिलती है और कंट्रोल स्पेस दबा के आपको सजेशन प्राप्त करनी पड़ती है। तो यहाँ पर देखो I am a div मैंने लिख दिया, इसके बैकग्राउंड में कुछ इस तरह से आ गया। अब मैं इसमें एम एक्स एट भी देना चाहता हूँ। एम एक्स एट मुझे पता है कि एक क्लास है जो कि एक्स एक्सिस में कुछ इस तरह से आप लोग को, आ, देती है 8 की मार्जिन। अब यहाँ पर पी एक्स एट भी मैंने डाल दिया, एम की जगह पी लिखोगे तो आपको Padding मिलेगी मार्जिन की जगह, ठीक है। बिल्कुल सेम क्लासेस हैं, देखो Padding आप लोगों को मिल गई। अब मैं क्या करूँगा, इसके अंदर के टेक्स्ट को वाइट करूँगा। तो मैं यहाँ पर टेक्स्ट वाइट करूँगा। अब टेक्स्ट वाइट क्लास होती है तो मुझे यहाँ पर 800, 900, 1000 लिखने की ज़रूरत नहीं है। देखो यहाँ पर वाइट कलर हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, ये करने के बाद हम इसमें Borders देंगे, ठीक है, Border Radius देंगे। Border Radius के लिए मैं यहाँ पर क्या करूँगा, राउंडेड लिख दूंगा। और जैसे ही मैं यहाँ पर राउंडेड लिखूंगा मान लो मैं इसमें राउंडेड एल जी लिखता हूँ तो ये देखो यहाँ पर राउंडेड मुझे ये रेक्टेंगल देखने को मिल गया। ये यूज़ होता है कई बार बटन्स बनाने के लिए और इस तरह के बटन्स आप लोग बना सकते हो अगर आप लोग इन क्लासेस को यूज़ करते हो तो। इसी के साथ साथ आप rounded M D, L G, XL, two XL, three XL ये सारी क्लासेस ट्राई करो तो इस तरह से आप लोग को देखने को मिलेगा। और यहाँ पर बहुत अच्छे से डेमो दिया हुआ है कि किस तरह से आप लोग बटन भी बना सकते हो इन क्लासेस का इस्तेमाल करके, ठीक है। अब सिर्फ टॉप में अगर देना है आपको, राइट में देना है या लेफ्ट में देना है, बॉटम में देना है, तो आप इन क्लासेस का इस्तेमाल कर सकते हो। राउंडेड टी मतलब राउंडेड टॉप में दे देगा ये एल जी, एल जी जो भी साइज़ होगा, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पर इन्होंने बताया हुआ भी है कि भाई rounded top right bottom left दे सकते हो और इसके बाद साइज़ मेंशन कर सकते हो to only round one side of an element, ठीक है। सिंपल सी कहानी है। अब बॉर्डर विड्थ की अगर हम लोग बात करें तो आप कुछ इस तरह से बॉर्डर दे सकते हो, border two, border four, border eight, border लिखोगे तो एक पिक्सल की विड्थ आ जाएगी। तो एक काम करता हूँ मैं यहाँ पर सिर्फ बॉर्डर रेड देता हूँ, बॉर्डर रेड 900 देता हूँ, ठीक है। और ये करने से या फिर एक काम करता हूँ बॉर्डर येलो 900 देता हूँ, ठीक है। बॉर्डर येलो 900 मैंने दे दिया और मुझे यहाँ पर नहीं दिखा जो मेरा येलो कलर है इसकी क्या वजह हो सकती है, देखता हूँ। बॉर्डर येलो 900 भी दिया मैंने और यहाँ पर मैंने सब कुछ दिया, मुझे यहाँ पर बॉर्डर क्लास भी देनी पड़ेगी। तो यहाँ पर अगर आप लोग देखें, थोड़ा जूम मुझे करना पड़ेगा, आप लोग को यहाँ पर दिखेगा बॉर्डर। अब यहाँ पर मैंने सिर्फ बॉर्डर का कलर दिया है, मुझे बॉर्डर की विड्थ भी देनी पड़ेगी, तो मैं बॉर्डर 2 कर देता हूँ और फिर मेरा बॉर्डर दिखेगा। आप लोग देखो अभी यहाँ पर मेरा बॉर्डर दिख रहा है येलो कलर का, ठीक है। ग्रीन करूँगा इसको, ये ग्रीन हो जाएगा, ठीक है, ग्रीन, ठीक है, ग्रीन हो गया, देखो ये ग्रीन हो गया बॉर्डर, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग बॉर्डर की क्लासेस को इस्तेमाल कर सकते हो। इस तरह से बॉर्डर कलर आप लोग इनपुट एलिमेंट्स में दे सकते हो और इस तरह से आप लोग जो है बॉर्डर स्टाइल भी चेंज कर सकते हो, border dash, border dotted, border double. फिर इसके बाद डिवाइड विड्थ, डिवाइड विड्थ क्या होती है, अब देखो ये क्या करता है, डिवाइड विड्थ क्या करता है कि जो चाइल्ड एलिमेंट्स हैं उनमें बॉर्डर देने में सहायता प्रदान करता है। अब आप इसको चेकआउट करो और ये सारी सारी क्लासेस देखो और इनको डाल डाल के आप लोग बड़े आराम से ये सारी चीज़ें कर सकते हो। अब अगर आप लोग को इनमें से कोई भी चीज़ की ज़रूरत है, आप ऑलवेज इस पेज पर आ सकते हो, इस सर्च को यूज़ कर सकते हो। आई होप आपको मार्जिन, बॉर्डर और Padding के बारे में पता चल गया, Tailwind में किस तरह से करते हैं, ठीक है। सो यहाँ पर सारी की सारी क्लासेस आप लोग खुद से इनको चेकआउट कर सकते हो। एक एक क्लास को डालकर मैं यहाँ पर नहीं बताना चाहता और मैं चाहता हूँ कि आप लोग खुद से इसको चेकआउट करें। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही गाइस। Playlist को ज़रूर चेकआउट कर लेना कोर्स की, and I will see you next time.